Hello friends, good morning to all of you and welcome to Gyan Jyoti Ashish tutorial. तो दोस्तों आज है 20 नवंबर 2020 और 20 नवंबर 2020 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं हम सारे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। और इस वीडियो की पूरी पीडीएफ फाइल हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक दे दिया गया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा और वहां से सारी वीडियो पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको यही बता दूं कि आशीष सर का क्लास Unacademy पर शाम सात बजे फिजिक्स का स्पेशल क्लास स्टार्ट हो गया है। तो फटाफट जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और आज के जो भी हमारे पास टोटल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो आपके एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, और जिस भी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट निकाल के आएंगे वो आपको नोट करते चलना होगा, ठीक है, क्योंकि एक्स्ट्रा फैक्ट जो होता है वो बिल्कुल मस्ट होता है। और यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि लगभग लगभग वन क्वेश्चन से आपको चार या पांच क्वेश्चनों का आंसर भी मिल जाता है। तो एक्स्ट्रा फैक्ट्स पर फोकस बनाए रखने के साथ साथ आपको क्वेश्चन के ऊपर भी फोकस बनाए रखना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पर देखेंगे पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर ये है। पहला क्वेश्चन ये कि हाल ही में विश्व शौचालय दिवस ये कब मनाया गया है? तो ये अभी हाल ही में मनाया गया है उन्नीस नवंबर को। कब मनाया गया है? उन्नीस नवंबर को मनाया गया है। और ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो देखिए सभी घरों में शौचालय होना ये मस्ट है, और जो शौचालय में यानी शौचालय का उपयोग नहीं करते हैं यानी यूज नहीं करते हैं, मतलब कि जो लोग खुले में जाते हैं उन्हें शौचालय यानी स्वच्छता के प्रति अवेयर करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। और ये दिवस किसके द्वारा मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है स्वास्थ्य यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा, जिसकी स्थापना दो हज़ार एक में की गई थी। कब की गई थी? दो हज़ार एक में। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये आपको सिंगापुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? सिंगापुर में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और इसके जो संस्थापक और डायरेक्टर हैं ये हैं जैक शिम। कौन है? जैक शिम, जो वर्तमान में इसके संस्थापक और डायरेक्टर भी हैं। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा। अब यहाँ पे बाकी के ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। तो सोलह नवंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है national press day. National press day ये सोलह नवंबर को मनाया गया है, जबकि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ये मनाया जाता है आपको तीन मई को। कब मनाया गया है? तीन मई को मनाया गया है, ठीक है। सत्रह नवंबर को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है आपको सत्रह नवंबर को international students day. International students day ये आपको मनाया गया है सत्रह नवंबर को, जबकि वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे ये आपको मनाया जाता है पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? पंद्रह अक्टूबर को वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे मनाया जाता है। अट्ठारह अक्टूबर को मनाया गया है प्राकृतिक चिकित्सा दिवस। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखने होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास सेकेंड नंबर प्रश्न।
प्रश्न संख्या सेकंड आपके स्क्रीन के ऊपर है कि फीफा ने किस देश में होने वाले अंडर 17 महिला विश्व कप कोविड 19 के कारण स्थगित कर दिया है। तो देखिए, जो अंडर 17 वुमेन वर्ल्ड कप आयोजित होने वाला था, इसे होस्ट करने वाला था अपना देश भारत। कौन सा होस्ट करने वाला था? अपना देश भारत, ठीक है। और इसे होस्ट करने का अपना देश भारत था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण, मतलब कि इसके संक्रमण को देखते हुए जो फीफा है इसने क्या किया, इसे पोस्टपोन कर दिया है। तो ये आपको याद रखना होगा। अब सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं फीफा के बारे में। फीफा यानी इसकी फुल फॉर्म होती है federation international the football association, और इसकी स्थापना हुई थी 1904 में। कब की गई थी? 1904 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में स्थित है। और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं ये हैं ज्ञानी इन्फेनिटो। कौन है? ज्ञानी इन्फेनिटो इसके प्रेजेंट टाइम में क्या है, अध्यक्ष हैं। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखने होंगे। अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास थर्ड नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या थर्ड आपके स्क्रीन के ऊपर है कि मृदुला सिन्हा, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये किस राज्य की पूर्व राज्यपाल है? राज्यपाल थी, सॉरी राज्यपाल थी। तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। तो जो मृदुला सिन्हा है ये पूर्व राज्यपाल थी गोवा की। कहाँ की थी? गोवा की पूर्व राज्यपाल थी, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सबसे पहले गोवा के बारे में। तो गोवा तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य ये गोवा ही है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य ये कौन सा है? तो ये है राजस्थान। राजस्थान जो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। तो ये आपको याद रखना होगा। गोवा की राजधानी क्या है? राजधानी है पणजी। गोवा की राजधानी पणजी, और जो कि मांडवी नदी के किनारे बसा हुआ है। मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत और राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी। ये भी आपको यहाँ पे याद रखने होंगे गोवा से रिलेटेड सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास फोर नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या फोर आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने गायों के संरक्षण के गौ कैबिनेट की गठन का फैसला लिया है? तो ऐसा फैसला, जो ऐसा फैसला है ये किया गया है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। किसके द्वारा? मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि गायों का संरक्षण किया जा सके। देखिए, आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए कि गाय का पहला अभ्यारण्य कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश में ही। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में ही स्थापित किया गया है। और ये कब किया गया है? तो ये किया गया है 2017 में ही इसका स्थापना किया गया, यानी स्थापित किया गया है मध्य प्रदेश के अगर और मध्य प्रदेश के अगर मालवा जिले में। मध्य प्रदेश के कहाँ पर स्थापित किया गया है? अगर मालवा जिले में। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है।
अब यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं मध्य प्रदेश के बारे में। तो मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है शिवराज सिंह चौहान। मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री ये हैं शिवराज सिंह चौहान। राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, जो कि उत्तर प्रदेश के राज्यपाल का भी एडिशनल चार्ज संभाल रही हैं। वैसे तो जो आनंदीबेन पटेल है ये, वैसे तो ये उत्तर प्रदेश के राज्यपाल है, लेकिन मध्य प्रदेश का भी एडिशनल चार्ज संभाल रही हैं आनंदीबेन पटेल। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास फाइव नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या फाइव आपके स्क्रीन के ऊपर ये है कि हाल ही में बॉलीवुड फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष के रूप में ये किसे नियुक्त किया गया है, यानी कौन बने हैं? तो ये अभी हाल ही में बन गए हैं अच्युता सामंता। कौन? अच्युता सामंता, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। यदि यहाँ पे हम बात करें बॉलीवुड फेडरेशन ऑफ इंडिया के बारे में, किसके बारे में? बॉलीवुड फेडरेशन ऑफ इंडिया के बारे में, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरे ऑप्शन को डिस्कस कर लेते हैं। तो जो ज्ञानी ज्ञानी निंगोम्बम है, और जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है, ये हॉकी फेडरेशन इंडिया के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, जो कि मणिपुर से बिलोंग करते हैं। जबकि उपाध्यक्ष जो है ये बने हैं मुश्ताक अहमद। तो ये भी आपको याद रखना होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हमारे पास सिक्स नंबर प्रश्न। प्रश्न संख्या सिक्स आपके स्क्रीन को ऊपर है कि हाल ही में लॉन्च की गई किताब रिपोर्टिंग इंडिया, किताब का क्या नाम है? रिपोर्टिंग इंडिया, किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस किताब को लिखा गया है प्रेम प्रकाश जी के द्वारा। किसके द्वारा? प्रेम प्रकाश जी के द्वारा, यानी ऑप्शन ए हो जाएगा इस आंसर का राइट आंसर, ठीक है। प्रेम प्रकाश जी के द्वारा, जो कि प्रेम प्रकाश जी हैं, जो कि ये प्रसिद्ध यानी क्या है, पत्रकार है। और इस किताब में आपको डिटेल में यहाँ जान लेना चाहिए, क्योंकि ये जो किताब है बिल्कुल इम्पॉर्टेंट है। जो ये किताब है इसमें 1962 यानी उन्नीस सौ बासठ के India wide China, India wide China युद्ध और उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, ये सारे आपको याद रखने होंगे। उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में जो भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, और इसके अलावा उन्नीस सौ पचहत्तर में जो आपातकालीन इमरजेंसी लगाई गई थी, इन सभी घटनाओं का वर्णन किया गया है इस किताब में। और इसने लिखा किसने है? तो ये प्रेम प्रकाश जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे किताब के बारे में बात कर रहे हैं, तो जो आपको ऑप्शन में दिखा रहा है यहाँ पे रस्किन बॉन्ड, जो ऑप्शन नंबर बी में है, तो रस्किन बॉन्ड जो है इनके द्वारा एक किताब लिखी गई है जिसका नाम क्या है? How to become a writer. क्या लिखा गया है? How to become a writer. तो ये जो किताब लिखे हैं रस्किन बॉन्ड जी के द्वारा लिखा गया है। यदि यहाँ पे हम बात करते हैं बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद के बारे में, तो जो सोनू सूद हैं ये अभी हाल ही में इनके द्वारा एक किताब लिखी गई है जिसका नाम क्या है? I am no मसीहा। क्या है किताब का नाम? I am no मसीहा। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास सेवन नंबर प्रश्न, प्रश्न संख्या सेवन आपके स्क्रीन के ऊपर ही कि हाल ही में तीसरे वार्षिक बुलमर्ग ब्लूमर्ग ब्लूमबर्ग न्यू इकोनॉमी फोरम किसके द्वारा संबोधित किया गया है? तो ये संबोधित किया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। किसके द्वारा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, ठीक है। तो देखिए, कोरोना के कारण हर देश की अर्थव्यवस्था वैसे ही डगमगा गई है, तो भारत जो है, भारत को भी इकोनॉमी के क्षेत्र में काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है। तो इसी फोरम को संबोधित किया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास एट नंबर प्रश्न, प्रश्न संख्या एट आपके स्क्रीन को पर यह है कि हाल ही में जारी किए गए विश्व के सांस्कृतिक शहरों की सूची में कौन टॉप पर रहा है? तो देखिए, अभी हाल ही में रेजोनेंस कॉन्स्टल कंसल्टेंसी लिमिटेड के द्वारा शहरों को ये रैंकिंग दी गई है, जिसमें 10 लाख से अधिक आबादी वाले दुनिया के 100 शहरों को शामिल किया गया है। और इन 100 शहरों में जो टॉप पर रहा है, यानी 100 शहरों को शामिल किया गया है और इन 100 शहरों को टॉप पर रहा है, पहला में रहा है लंदन, जो पहले स्थान पर है। लंदन क्या है? पहले स्थान पर है। दूसरे स्थान पर है न्यूयॉर्क, तीसरे स्थान पर है पेरिस, और जबकि जो अपना देश भारत का जो दिल्ली शहर है ये आपको 62वें स्थान पर है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। टॉप थ्री याद रखना होगा। और जो अपना देश भारत का जो एक शहर शामिल किया गया है दिल्ली, इसको भी आपका यहाँ पे रैंकिंग याद रखना होगा। रैंकिंग क्या है? 62वें स्थान पर है अपना देश भारत का एकमात्र शहर दिल्ली। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, हमारे पास नाइन नंबर प्रश्न, प्रश्न संख्या नाइन आपके स्क्रीन पर यह है कि हाल ही में अजय कुमार को किस क्षेत्र में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो जो कॉमनवेल्थ कंट्री होती है, यानी कि राष्ट्रमंडल देश, यहाँ पे सिंपली समझना होगा, कॉमनवेल्थ जो कंट्री होती है यानी राष्ट्रमंडल देश, यहाँ नियुक्त की जाती है हाई कमीशन की। किसकी? हाई कमीशन की, यानी कि उच्चायुक्त की। और जो नॉन कॉमनवेल्थ कंट्री होती है, नॉन कॉमनवेल्थ कंट्री, तो यहाँ एम्बेसडर की नियुक्त की जाती है, यानी कि राजदूत की, एम्बेसडर की। तो ये आपको याद रखना होगा। और जो अजय कुमार हैं ये बुरुंडी, कहाँ के? बुरुंडी के भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, हमारे पास टेन नंबर प्रश्न, प्रश्न संख्या टेन आपकी स्क्रीन के ऊपर है कि हाल ही में इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है। तो ये जो क्वेश्चन है मैं आपको रिवीजन के लिए रखा है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसलिए मुझे रखना पड़ा, ठीक है। तो अभी हाल ही में बनाए गए हैं क्रिकेटर स्मृति मंधाना को। किसको? क्रिकेटर स्मृति मंधाना को। तो देखिए जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इसने महिलाओं के ऊपर ध्यान रखते हुए एक नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम क्या है? ई वी ए। इस प्रोडक्ट का नाम क्या है? ई वी ए इस प्रोडक्ट का नाम है और इसी नए प्रोडक्ट का ब्रांड एम्बेसडर ये बन गई है स्मृति मंधाना। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। जो पीवी सिंधु है, ऑप्शन नंबर जो ए में आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो जो पीवी सिंधु ये अभी हाल ही में यानी कुछ समय पहले ही वीज़ा की ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई है। पीवी सिंधु को वीज़ा के ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई है, तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास कल का सवाल है। सवाल ये है कि हाल ही में नासा ने पहली पूर्ण व्यवस्था उड़ान की से कितने अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय स्टेशन भेजा है। तो यहाँ पे आप सभी लोगों का बहुत अच्छा प्रयास था, यानी चार, चार जो है अंतरिक्ष में जाने वाले यात्रियों को राष्ट्रीय स्टेशन भेजा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और जो हमारे पास आज का सवाल है, सवाल ये है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने गायों के संरक्षण की गो गौ कैबिनेट की गठन का फैसला लिया है। तो इसका राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, ठीक है। और जो लोग NDA, air force X Y group की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Unacademy की तरफ से बेस्ट सब्सक्रिप्शन लॉन्च कर दी गई है। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मेरा रेफरल कोड है, सबसे पहले आपको यहाँ पे मेरा रेफरल कोड याद रखना होगा। मेरा रेफरल कोड क्या है? जी जे ए टी टेन, ये हमारा रेफरल कोड है। और इस रेफरल कोड को कहाँ उपयोग करना है मैं अभी आगे बताने वाला हूँ अगले पेज में। तो सबसे पहले आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना होगा और आगे जैसे ही बढ़ेंगे तो आपके सामने इस तरह से आपको इंटरफेस मिलेगा। जिस तरह से आपको यानी जैसे आपको जिस तरह का सब्सक्रिप्शन लेना चाहेंगे, वैसे मैंने आपको पहले बता दूं यहाँ पे जो ट्वेल्व मंथ का अगर सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहेंगे तो ये आठ हज़ार का पड़ेगा। अगर सिक्स मंथ का लेना चाहेंगे तो आपको चौंसठ रुपये में पड़ेगा। अगर आपको थ्री मंथ का लेना चाहेंगे तो ये चार हज़ार का पड़ेगा। अगर वन मंथ का लेना चाहेंगे तो ये आपको सोलह सौ रुपये में पड़ेगा, ठीक है। तो जो ये सब्सक्रिप्शन जैसे आप लेना चाहेंगे तो सबसे पहले मेरा कोड को आपको यूज़ करना होगा। कोड मेरा क्या है? जी जे ए टी टेन, ये हमारा रेफरल कोड है और इस रेफरल कोड को यहाँ पे एंटर करना होगा। और आगे में आपको यहाँ पे मिलेगा प्रोसेस टू पे, इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको नीचे में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जैसे मेरा कोर्स पिछले मैंने अभी बताया कि ट्वेल्व मंथ का लेना चाहेंगे तो आपको आठ हज़ार पड़ता है, लेकिन नहीं, ये कोड जैसे ही आप डालेंगे जी जे ए टी टेन, इस कोड को यहाँ पे एंटर करके प्रोसेस टू पे करेंगे तो आपको यहाँ पे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे ट्वेल्व मंथ का पिछले बार बताया था कि आठ हज़ार का कोर्स था, वो आपको बहत्तर सौ मिल रहा है। सिक्स मंथ का लेना चाहेंगे तो कोर्स आपको पाँच हज़ार सात सौ साठ रुपये मिल रहा है। अगर थ्री मंथ का लेना चाहेंगे तो ये कोर्स आपको छत्तीस सौ मिल रहा है। अगर वन मंथ का लेना चाहेंगे तो ये कोर्स आपको चौदह सौ चालीस रुपये मिल जा रहा है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, ये कोड डालना है और यहाँ पे प्रोसेस टू पे करेंगे, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको मैं ये बता दिया। और नीचे में जैसे आप जाएंगे तो आपको यहाँ और नीचे में जैसे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे फ्री में यानी क्विज मिल जाएगा, डेली लाइव क्लासेस मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये सारे अनलिमिटेड एक्सेस, ये सारे आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेने के बाद सारे प्रोवाइड आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। ये आपको यहाँ पे देख सकते हैं लाइव क्लास, यहाँ पे टोटल जितने भी हमारे सर हैं ये सभी आपको यहाँ पे गाइड कर लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत बड़े बड़े एजुकेटर भी हैं, जैसे यहाँ पे राम स्वरूप जैनी सर, यहाँ पे मयंक चतुर्वेदी सर, यहाँ पे और भी हमारे पास जितने भी सर हैं ये आपको यहाँ पे क्या करेंगे, आपको प्रोवाइड करेंगे यानी मोटिवेट करेंगे, ठीक है। तो आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहेंगे तो ये सारे डिटेल, ये चीज़ आपको यहाँ पे फ़ायदे मिल सकते हैं। तो आप सब्सक्रिप्शन लेना बिल्कुल ना भूलिए, बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छा है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, ओके।